NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे फाइनेंस मिनिस्टर Nirmala Sitharaman का अनाउंसमेंट जो अभी हुई है कि कॉरपोरेट सेक्टर के लिए क्या क्या छूट दिया गया है। इस पे नई छूट है परंजॉय?
देखिए, एक तरह से इस तरीका से इस रास्ता से सरकार जो जाएँगे आज नहीं, अरुण जेटली जी 2015-16 में कहे थे।
नहीं नहीं, वो तो पुरानी बात है, पर इस वक्त जो इस वक्त जो बात है कि बजट पे नहीं था, ये नई छूट दी गई है कॉरपोरेट सेक्टर के लिए।
हाँ हाँ, इस बार हाँ जी नहीं जी,
ज़रा बताएँगे हमें किन किन विषयों में नई छूट दी गई है और उसका रेवेन्यू पर, जो रेवेन्यू फोरगॉन कॉलम में आता है, उसका इम्पैक्ट क्या पड़ने वाला है?
वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman जी ने कहा कि जो हमारे देश के जो डोमेस्टिक कंपनीज हैं, भारतीय कंपनी है, निजी कंपनी है, उनके ऊपर जो उनका जो मुनाफा के ऊपर जो आयकर बैठता है, कॉरपोरेशन टैक्स कहते हैं, ये इसका जो इफेक्टिव रेट है, मतलब जो असली इसका जो रेट है, लगभग दस फीसदी, दस प्रतिशत कम हो जाए, पैंतीस फीसदी के आसपास था और पच्चीस के आसपास पहुँच गए हैं।
corporate tax जो है,
और इसमें cess and surcharge भी हम डाल रहे हैं। तो बहुत सारे कंपनी हमारे देश में इस रेट में टैक्स नहीं दे रहे थे, वो दे रहे थे MAT यानी कि न्यूनतम मिनिमम ऑल्टरनेट टैक्स। ये MAT भी कम कर दिया सरकार ने अठारह दशमलव पाँच फीसदी से पंद्रह फीसदी। तो इससे ऊपर भी जो बजट में जो सरचार्ज बढ़ा था, जो हमारे जो संस्थागत संस्थागत जो निवेशक है, जो शेयर बाजार में निवेश करते हैं, विदेशी निवेशक, देसी निवेशक,
तो सिर्फ फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट करते हैं फाइनेंशियल मार्केट्स में एक तरह से,
हाँ, उनका ऊपर जो कैपिटल गेन्स टैक्स है, मतलब उसका जो पूंजी जब उसका मूल्य बढ़ जाता है उसके ऊपर जो वो कर देते हैं, वो जो सरचार्ज इन्होंने बजट में जो घोषणा किया वो भी वापस लिया। और दो भी और दो दो छोटो छो, छोटा घोषणा है, जो नया डोमेस जो नया कंपनी जो एक अक्टूबर के बाद जो आप स्थापन करेंगे उसके लिए और भी कम रेट हो जाएगा। और सीएसआर यानी कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, क्या क्या जगह में आपका जो मुनाफा का दो फीसदी आप देते अलग अलग सरकारी संस्थाएँ, केंद्रीय सरकार के संस्था, राज्य सरकार के संस्था और सरकारी कंपनी में ये भी बढ़ा दिया। मगर जो मोटा मुद्दा है कि वित्त मंत्री
तो कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ा दिया, मतलब वहाँ
नहीं, उसका स्कोप बढ़ा दिया, मतलब आप कहाँ कहाँ में आप आप सीएसआर आप एलिजिबल है देने के लिए।
अच्छा, मतलब कैसे आप खर्चा कर सकते हैं उन जगहों को बढ़ा दिया, जो चीज कुछ हद तक मानी जा सकती है कि आपके एडवर्टाइजमेंट भी कर रहा है, उन जगहों पर भी बढ़ाए सीएसआर के नाम पे बढ़ा सकते हैं।
जी हाँ, बिल्कुल आप जब सरकारी संस्थाओं में ये पैसा देंगे, उसका जो कहते हैं इंक्यूबेशन, जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स में देंगे, आप विश्वविद्यालय में देंगे, ये सारे जगह में भी आप सीएसआर मनी दे सकते हैं। ये नया घोषणा किया वित्त मंत्री ने। उन्होंने कहा कि इसमें सरकार एक लाख पैंतालीस हजार करोड़ रुपया इसका इसका असर पड़ेगा, रेवेन्यू इंपैक्ट, रेवेन्यू फॉरगॉन।
रेवेन्यू फोरगॉन जो होता है।
मगर इस विषय के ऊपर
नहीं, मैं इस पर थोड़ा बाद में आना चाहता हूँ, इस पर क्या इस पर कितना सच्चाई फिगर्स में या नहीं, पर इसका एक बात तो यह है कि एक लाख पैंतालीस हज़ार करोड़ की रेवेन्यू फोरगॉन के मतलब अगर इस फिगर को हम मान लें तो ये है, ये मुद्रा सरकार के पास न आके जो कॉरपोरेट सेक्टर है उसके रिटेन्ड अर्निंग्स के तहत उनके पास रह जाएगा, उनका मुनाफा बढ़ जाएगा।
उनका मुनाफा बढ़ जाएगा।
तो एक हिसाब से जो ये बात आती है कि इंडियन इकोनॉमी इस वक्त रिसेशन की ओर बढ़ रहा है, कि आपकी ग्रोथ कम हो गया है,
मैं आपको एक मिनट के लिए रोक रहा हूं, इस विषय के ऊपर मैं आ रहा हूं कि ये पूरा जो जितने सारे घोषणा किया, अर्थव्यवस्था के ऊपर क्या इसका असर पड़ सकता है या नहीं पड़ सकता है। पर उस पर मैं दो तीन चीज मैं जोड़ना चाहता हूं। देखिए, अगर आप भारतवर्ष के निजी कंपनी जो 300 सबसे बड़ा कंपनी है, जिसका हर साल का कारोबार 500 करोड़ से ज्यादा है, ये 300 कंपनी पूरा जो सरकार जो कॉरपोरेशन टैक्स,
corporate tax जो है वो लेती है जिनसे
जो जो कंपनी का मुनाफा के ऊपर आयकर बैठते, ये आधा से ज्यादा ये 300 कंपनी, हाँ, और ये 300 कंपनी का इफेक्टिव टैक्स रेट क्या था इससे पहले?
300 कंपनी लेती
26%। इसका मतलब कि ये अगर सारे इनके जितने बेनिफिट्स अगर फॉरगो कर देंगे तब उसको खास फायदा नहीं होगा, एक फीसदी फायदा इधर उधर 19-20 का भी नहीं है। तो इसका मतलब है ये सारी जो घोषणा इन्होंने किया दिखाने के लिए किया, एक तरह से आपका छवि थोड़ा उज्जवल करने के लिए विदेशी बड़े-बड़े कॉरपोरेट जो नाखुश थे, जो शेयर बाजार में निवेश करते हैं वो दुखी थे, उनको दिखाने के लिए और विदेश का, विदेश में जो छवि है भारतवर्ष का उसको थोड़ा बहुत उज्जवल करने के लिए वित्त मंत्री ने किया। और आपने देखा शेयर बाजार का इंडेक्स बढ़ गया।
नहीं नहीं, बट इसको आप जब इस तरह से एक्सप्लेन कर रहे हैं, इस पर कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला, तो ये भी सवाल होता है शेयर बाजार में उछाल क्यों आई? तो इसका वजह ये भी है कि जो शेयर बाजार के जो छूट दी गई कैपिटल गेन्स टैक्स का, इसके लिए आया है, क्योंकि शेयर बाजार बढ़ता घटता इस पे भी है, which is called basically स्पेकुलेटिव इनकम जो होता है जो एक्चुअली इंडस्ट्री के लिए नहीं आता, सिर्फ शेयर बाजार उछाल कूद में, रियल इकोनॉमी में तो कोई फर्क नहीं पड़ता।
बिल्कुल।
अगर आप आईपीओ लेके कुछ और पैसा निकालने चाहे मार्केट से तब हो सकता है, नहीं तो शेयर बाजार के उछाल कूद में जो है उछला या गिरा, उससे एक्चुअल इनकम में, एक्चुअल इकोनॉमी में फ़र्क इतना नहीं पड़ता। तो ये उछलता जब है, इसका मतलब कुछ लोगों को लगता है कि हम ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं और उस पर टैक्स नहीं होगा।
आप देखिए, आप सीएमआई यानी कि centre for monitoring the Indian economy का आंकड़ा अगर देखेंगे, पिछले लगभग दो साल में ये कंपनी का जो मुनाफा जो अपनी कंपनी में रख दिया, जो अंग्रेजी में कहेंगे रिटेन्ड अर्निंग्स, ये काफी लग तक बढ़ गया और भी बढ़ जाएगा।
रिटेन अर्निंग्स।
जो अर्थव्यवस्था के विषय के ऊपर आते हैं, अगर आप जो आपका जो मुनाफा ये बढ़ गया, आप क्या जो चीज़ बेच रहे हैं उसका दाम कम कर देंगे? इसके ऊपर बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है। ठीक है, कुछ दिन पहले मारुति ने कहा हमारा गाड़ी नहीं बीच बेच रहे, हम कम कर देंगे। पार्ले वही करेंगे, ब्रिटानिया वही करेंगे। देखिए, इसमें कोई निश्चित रूप में हम नहीं कह सकते हैं कि चीज़ों का दाम कम हो जाता है।
परंजय, एक बात तो ये है कि इससे टैक्स कम करने से कंजम्पशन पे क्या असर पड़ेगा, ये तभी आप देख सकते हैं जब कंज्यूमर के हाथ पे ज़्यादा पैसा होगा। तो सवाल ये है कि कॉरपोरेशन टैक्स, मैं आपका 26 परसेंट बे मतलब बहुत कम फर्क पड़ेगा, मैं इस बहस में नहीं पड़ रहा हूँ इस वक्त, क्योंकि कॉरपोरेट corporate tax और मिनिमम जो टैक्स वो देते हैं, इसमें क्या क्या परिवर्तन हुआ वो भी देखना पड़ेगा।
बिल्कुल ठीक आपने,
तो मैं Nirmala Sitharaman को आंकड़े को इस वक्त मान के चल रहा हूँ कि कॉरपोरेशंस के पास इस पे ज़्यादा पैसा होंगे दो खाते में, एक तो आप जो बताएँ कॉरपोरेट प्रॉफिट्स जो टैक्सेशन, और दूसरा है जो आपका स्पेकुलेशन जो होता है स्टॉक मार्केट शेयर बाजार में, उसका अब पैसा आपने टैक्स आपने कम कर दिया, जो बढ़ाया था बजट पे आपने विड्रॉ कर लिया।
शेयर बाजार, शेयर बाजार जी
तो सवाल ये है कि एक कंज्यूमर स्टिमुलस नहीं है, क्योंकि मार्केट में खरीदने के लिए लोगों के हाथ में अगर पैसा नहीं है तो आपका वो इकोनॉमी में स्टिमुलस की तरह नहीं पहुंचता, ये सिर्फ आपका कॉरपोरेट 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 ओनर्स के पॉकेट में जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक कहा आपने।
दूसरी बात कि स्टिमुलस तब होता कि अब पैसा अगर सरकार मार्केट एक्चुअली खर्च करने के लिए लगाती, सरकारी स्कीम्स होता, इंफ्रास्ट्रक्चर होता, जिसमें स्टील की खपत हो, जिसमें सीमेंट की खपत हो, तो आपका एक स्टिमुलस आता क्योंकि उसमें लोगों का पैसा भी लोगों के हाथ पे आता और इसके लिए तब कंजम्पशन पार्ले बिस्किट या गाड़ी और स्कूटर जो आप कह रहे थे वो भी हो सकता है।
मैं तीन चीज़ कहना चाहता हूँ इसके बारे में। पहला बात यह है, देखिए, आपका जो अर्थव्यवस्था में आज क्या संकट है, मांग का, डिमांड का, सप्लाई नहीं है, सप्लाई का समस्या नहीं है, क्योंकि आपका कंपनी का जो कैपेसिटी है वो उस पूरा कैपेसिटी में नहीं कर पाए।
डिमांड नहीं है, कंस्ट्रेंट नहीं है।
तो आपका जो सबसे बड़ा जो समस्या है डिमांड का, मांग का, वो समस्या का समाधान नहीं होगा ये सारे घोषणा करने के लिए।
पहली बार हमारा डिमांड कंस्ट्रेंट जो है नहीं है, डिमांड कंस्ट्रेंट इकोनॉमी हो गया है आपका सप्लाई कंस्ट्रेंट इकोनॉमी से। किसी अर्थशास्त्र
दूसरी बात, दूसरी बात आप देखिए, ठीक है, कुछ कंपनी को मुनाफा बढ़ेगा, निजी बैंकों का बढ़ेगा, और बड़े बड़े कंपनी जैसे रिलायंस, वो ऐसे भी उनका MAT देते थे, मिनिमम ऑल्टरनेट टैक्स, वो निवेश करते थे। तो MAT जब अट्ठारह दशमलव पाँच फीसदी से पंद्रह फीसदी कम हो गया तो उनका फायदा होने का एक संभावना है।
नहीं, संभावना नहीं होगा,
हो, अभी समय बताएंगे कितना होगा नहीं होगा। दूसरी बात, आप कह रहे एक लाख पैंतालीस हजार करोड़ हमारा जो टैक्स हमने बजट में हमने सोचा था वो हम नहीं मिला। आपका आपका जो अंतरिम बजट था वो फरवरी में हुए थे, आपका जुलाई में आपका मेन बजट आया था, और फिर उसके बाद चार बार आप नया नया घोषणा किया, और आने वाले फरवरी में आपका आने वाले वित्त साल का बजट आने वाले हैं।
उससे कम मिलेगा। हमें,
तो मेरा कहना क्या है, पहला बात यह है कि ये जो एक लाख पैंतालीस एक, एक दशमलव पैंतालीस लाख करोड़ मेरा लग रहा है थोड़ा बढ़ा के दिखा रहे, क्यों दिखा रहे? क्योंकि वैसे भी तो इतना नहीं मिलना था, क्योंकि जो एक तरह से कॉरपोरेट जो टैक्स दे रहे हैं कलेक्शन का मुताबिक अगर देंगे कितना सचमुच पूंजी सरकार के पास आए थे, जिस जिस तरह से उन्होंने सोचा था बजट में नहीं आ रहे थे। आखिरी बात, ठीक है, मैं मान लिया कि निर्मला जी जो कह रहे हैं ये सच है कि एक लाख पैंतालीस हजार करोड़ आपको आप छूट दे रहे हैं, ये पैसा आप क्यों बुनियादी ढांचा में नहीं, इंफ्रास्ट्रक्चर में, ये पैसा आप एमआरपी क्यों नहीं बना रहे, आप बढ़ा रहे, आप ये पैसा आप गरीब के ऊपर जो आप कहते हैं मनरेगा के ऊपर, उसके ऊपर क्यों नहीं खर्चा है? अगर सचमुच आप इतने पैसा कॉरपोरेट सेक्टर को मुनाफा दे रहे हैं तो ये पैसा आप आम आदमी के लिए, गरीब के लिए क्यों नहीं खर्च कर रहे?
छूट दे रहे नहीं। देखिए परंतु सिर्फ ये एक इक्विटी की बात ही नहीं है, पर इस पे अर्थशास्त्रीय दृष्टिकोण से अगर देखें तो आपके इकोनॉमिक इस वक्त जो डाउन टर्न है इसका वजह क्या है? डिमांड नहीं है। आपने जो कहा पहले, डिमांड नहीं है, तो डिमांड कैसे क्रिएट की जाए? ये रिटेन्ड अर्निंग्स बढ़ाने से, पूंजीपतियों के हाथ पे ज़्यादा पैसा जाने से वो इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे। इन्वेस्टमेंट तभी पूंजीपति करता है जब डिमांड होता है, जब माल बिक्री का संभावना होता है और ज़्यादा मुनाफा उनको मिलने का संभावना होता है। अगर डिमांड नहीं है मार्केट पे, रिलायंस ने, अंबानी ने कहा कि हम अभी और इन, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाने के सोच पे नहीं है, क्योंकि डिमांड इंडियन इकोनॉमी में गिरता दिख रहा है।
तो सीधा बात है, बिल्कुल।
तो ये सवाल है,
देखिए, आज हमारे देश में जो रोजगार नब्बे फीसदी लोग तो असंगठित अनऑर्गेनाइज सेक्टर में, हमारे निजी कॉरपोरेट सेक्टर उस तरह से पूरा अर्थव्यवस्था में अगर देखेंगे एक छोटा सा हिस्सा है।
इनफॉर्मल सेक्टर में है।
तो आपका ये सारे घोषणा का एक ही कारण है, आप दिखाने चाह रहे हैं लोगों को कि हम कॉरपोरेट सेक्टर नाखुश थे, बहुत नाखुश थे बजट के बाद, उनको खुश रखना जरूरी है। आप विदेशी ट्रंप ट्रंप मिल ट्रंप जी को मिलने के लिए MODI जी जा रहे, दिखाने के लिए हम कित-, कितने उदार है, विदेशी निवेशक को हम कैसे उनको मदद कर रहे हैं, तो ये सारे दिखाने के लिए एक तरह से अपना छवि को प्रबंधन करने के लिए इमेज मैनेजमेंट एक्सरसाइज मेरा लग रहा है।
पूंजी को आप, तो ये एक ज़रूर है, पर इस पर और एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, मैं कोई बहस की बात नहीं कर रहा हूँ इस वक्त, कि सरकार के अंदर कुछ लोग ऐसे हैं वो कह रहे हैं सरकार का टैक्स का जो आना है वो इनडायरेक्ट टैक्स से आना चाहिए, डायरेक्ट टैक्स को कम कर देना चाहिए। डायरेक्ट का टैक्स, कॉरपोरेट, corporate tax जो अभी जिसकी बात हो रही है, आपकी कैपिटल गेन्स टैक्स और इनकम टैक्स, इनको छूट दी जाए, घटाया जाए और आपको एक्साइज, जीएसटी वगैरह बढ़ाया जाए। This is the thrust of a certain section of the advisers to the government.
आप देखिए, आप, आप, आपने बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, जैसे जहाँ से मैंने शुरू किया 2015-16 में जिस समय अरुण जेटली जी ने वित्त मंत्री थे, उन्होंने उसी समय कहा था कि हमारा दक्षिण एशिया का अलग-अलग देशों का जो कॉरपोरेशन टैक्स रेट वहाँ पे हमें पहुँचना चाहिए इन स्टेजेस। एक भारत सरकार का डायरेक्ट टैक्सेस कोड भी है, वहाँ पे यही लिखा। तो अचानक कॉर्पोरेट्स नाखुश थे, शेयर बाजार गिर रहे थे, तो अचानक एक साथ एक झटका में Nirmala Sitharaman जी ये सारे काम कर दिया।
तो उसको
और मेरा तो नहीं लग रहा अर्थव्यवस्था के ऊपर कुछ असर पड़ने वाले हैं।
धन्यवाद परंजॉय हमारे साथ होने के लिए। आज के लिए इतना ही। परंजॉय ने जो कहा ये सेंसेक्स रिपेयर करने के लिए कोशिश है और ये इमेज बिल्डिंग एक कोशिश है पूंजीपति वर्ग के सामने, आम जनता के लिए या अर्थशास्त्र अर्थव्यवस्था के लिए ये कदम नहीं है। धन्यवाद, देखते रहिएगा NewsClick.